हेलो एवरीवन, एक बार की बात है कि एक राजा साहब के पास एक बड़ा सुंदर विशाल महल था और उस विशाल महल में एक सुंदर सी बगीची थी। उस सुंदर सी बगीची में एक माली था और अंगूरों की बेल थी। माली जो था वो इस बात से परेशान था कि अंगूरों की बेल पे रोजाना एक चिड़िया आकर के आक्रमण करती थी और कुछ इस तरीके से वो आक्रमण करती थी जिससे कि वो मीठे मीठे अंगूर थे उसे तो खा लेती थी, जो अधपके थे और जो खट्टे अंगूर थे उसे जमीन पर गिरा देती थी। माली इस बात से बड़ा परेशान चल रहा था कि इन अंगूरों के बेल को ये चिड़िया तो एक दिन तबाह करके नष्ट कर देगी। उसने बहुत कोशिश की लेकिन उसको कोई उपाय ही नहीं मिला। तो वो एक दिन राजा के पास पहुंचा और कहा, मालिक हुकुम, आप ही कुछ कीजिए, मुझसे नहीं हो पा रहा है। अंगूरों की बेला कभी भी खत्म हो सकती है। राजा ने कहा, माली साहब आप चिंता मत कीजिए, आपका काम मैं करूंगा। अगले दिन राजा पहुंचे खुद और अंगूरों की बेल के पीछे जाके छुप गए और जैसे ही चिड़िया आई, राजा ने फुर्ती दिखाते हुए चिड़िया को पकड़ लिया। जैसे ही चिड़िया को पकड़ा, चिड़िया ने राजा से कहा कि हे राजन, मुझे माफ करना, मुझे मत मारो, मैं आपको चार ज्ञान की बातें बताऊंगी। राजा बहुत क्रोध में थे। राजा ने बोला, पहले बात बताओ। चिड़िया ने कहा, अपनी हाथ में आए शत्रु को कभी न जाने देना। राजा ने कहा, दूसरी बात बताओ। चिड़िया ने कहा, कभी भी असंभव बात पर यकीन ना करें। राजा ने कहा, बहुत हो गया ड्रामा, तीसरी बात बताओ। चिड़िया ने कहा, बीती बात पर पछतावा ना करें। राजा ने कहा, अब चौथी बात बताकर खेल खत्म करता हूं तुम्हारा, बहुत देर से परेशान कर रखा है। चिड़िया ने कहा, राजा साहब, आपने जिस तरीके से मुझे पकड़ रखा है, मुझे सांस नहीं आ रही है। आप मुझे थोड़ी सी ढील देंगे तो शायद मैं आपको चौथी बात बता पाऊं। राजा ने हल्की सी ढील दी और चिड़िया उड़ के डाल पे बैठ गई। चिड़िया ने कहा, मेरे पेट में दो हीरे हैं। ये सुनकर राजा पश्चाताप करने लगा, उदास हो गया और राजा की ये शक्ल देखकर चिड़िया ने बोला, राजा साहब, मैंने जो आपको अभी चार ज्ञान की बातें बताई थी, पहली बात बताई थी कि अपने शत्रु को कभी हाथ में आने के बाद छोड़े ना। आपने हाथ में आए शत्रु यानी कि मुझे छोड़ दिया। दूसरी बात बताई थी, असंभव बात पर यकीन न करें।
आपने यकीन कर लिया कि मेरे छोटे से पेट में दो हीरे हैं। तीसरी बात बताई थी कि बीती हुई बात पर पश्चाताप न करें। आप उदास हैं, आप पश्चाताप कर रहे हैं, जबकि मेरे पेट में हीरे हैं ही नहीं। उसको सोचकर आप पश्चाताप कर रहे हैं। मोरल ऑफ द स्टोरी, उस चिड़िया ने राजा को नहीं, हम सबको भी बताया। हम सब भी जो बीती बातें होती हैं उस पर कई बार पश्चाताप करते होते हैं। हमेशा भूतकाल में रहते हैं और भविष्य का सोचते नहीं हैं। प्रेजेंट में रहना शुरू कीजिए, फ्यूचर की प्लानिंग करना शुरू कीजिए, अपने सपनों को फॉलो करना शुरू कीजिए। जिंदगी में जो हो गया उस पर कोई कंट्रोल नहीं है आपका, लेकिन जो होगा उसको आप बदल सकते हैं। आपको अगर कहानी अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो करिए और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट करके बताइए कि ये कहानी आपको कैसी लगी। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ।